ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। मैं आपको इस चैनल के माध्यम से संपूर्ण शिव पुराण सुना रहा हूँ। आज हम अठारहवां अध्याय जो है उस पे चर्चा करेंगे, अठारहवें अध्याय का अध्ययन करेंगे। अठारहवां अध्याय जो है वो बंधन और मोक्ष का विवेचन, शिव के भस्म धारण का रहस्य क्या है, इसके बारे में सूत जी हमें बताएंगे। तो ऋषि मुनियों का सवाल था, ऋषि बोले, सर्वज्ञों में श्रेष्ठ सूत जी, बंधन और मोक्ष क्या है? बंधन और मोक्ष के बारे में बताइए, कृपया हम पर कृपा करके इसके बारे में हमें डिटेल में बताइए। तो सूत जी ने कहा, महर्षियों, मैं बंधन और मोक्ष के स्वरूप का उपाय का वर्णन तुम्हारे लिए कर रहा हूं। बहुत बड़ी बात है, बहुत ही ध्यान से सुनना कि इस संसार में बंधन और मोक्ष का क्या उपाय है। पृथ्वी के आठ बंधनों के कारण ही आत्मा की जीव संज्ञा है, अर्थात बंधनों में बंधा हुआ जीव वृद्ध कहलाता है और जो उन बंधनों से छूटा हुआ है वो उसे मुक्त कहते हैं। यानी कि इस संसार में, इस पृथ्वी में आठ जो है बंधन है, उस बंधन से जो बंधा हुआ है वो बंधा हुआ है और जो उस बंधन से छूटा हुआ है उसे मुक्त कहते हैं। वो आठ बंधन कौन-कौन से हैं? प्रकृति, बुद्धि, त्रिगुणात्मक, अहंकार और पांच तन, तन्मात्राएं आदि आठ तत्वों के समूह से देह की उत्पत्ति हुई है। प्रकृति, बुद्धि, त्रिगुणात्मक, अहंकार और पांच तन मात्राएं, इनसे क्या हुआ है कि आठ तत्व है। इन आठ तत्वों से ही देह की उत्पत्ति हुई है। देह से कर्म होता है और फिर कर्म से नूतन देह की उत्पत्ति होती है। नूतन यानी कि नए देह की उत्पत्ति होना। शरीर को स्थूल, सूक्ष्म और कारण के भेद से जानना चाहिए। स्थूल शरीर व्यायाम कराने वाला, सूक्ष्म शरीर इंद्रिय भोग प्रदान करने वाला तथा शरीर को आत्मानंद की अनुभूति कराने वाला होता है। तो स्थूल शरीर व्यापार कराने वाला होगा, सूक्ष्म शरीर इंद्रिय भोग प्रदान करने वाला होगा तथा शरीर को आत्म आनंद की अनुभूति कराने वाला होता है। कर्मों के द्वारा ही जीव पाप और पुण्य भोगता है। ये बात एकदम क्लियर है, एकदम स्पष्ट है कि आपके कैसे कर्म किए गए हैं, उसी कर्म के आधार पर ही आपको पाप और जो पुण्य है वो भोगना पड़ेगा। इन्हीं से सुख दुख की प्राप्ति होती है। आपको कैसे कर्म है। अंततः कर्म पास में बंद कर जीव शुभाशुभ कर्मों द्वारा चक्र की भांति घुमाया जाता है। इससे छुटकारा पाने के लिए महाचक्र के कर्ता भगवान शिव की स्तुति और आराधना करनी चाहिए। शिव ही सर्वज्ञ है, परिपूर्ण और अनंत शक्तियों को धारण किए हैं, जो मन, वचन, शरीर और धन से बेरलिंग या भक्तजनों में शिव भावना करके उनकी पूजा करते हैं, उन पर शिव जी की कृपा अवश्य रहती है। शिव ही सर्वज्ञ है, परिपूर्ण है, ये बात आपको माननी चाहिए। शिव पुराण में ये बात खुद शिव जी के द्वारा कही गई है। सूत जी हमें बता रहे हैं कि आपको आपके बंधन और मोक्ष से अगर आपको छुटकारा चाहिए तो आपको क्या करना चाहिए। शिवलिंग में शिव की प्रतिमा ने शिव भक्तजनों में शिव की भावना करके उनकी प्रसन्नता के लिए पूजा करनी चाहिए। पूजन शरीर, मन, वाणी और धन से कर सकते हैं। पूजन जो है आप वो शरीर, मन, वाणी और धन से कर सकते हैं। भगवान शिव पूजा करने वाले पर विशेष कृपा करते हैं और अपने लोक में निवास का सौभाग्य आपको प्रदान करते हैं। जब तन मात्राएं वश में होती है तब जीव जगदम्बा सहित शिव का सामीप्य प्राप्त कर लेता है। भगवान का प्रसाद प्राप्त होने पर बुद्धि वश में हो जाती है। सर्वज्ञता और तृप्ति शिव के ऐश्वर्य है। इन्हें पाकर मनुष्य की मुक्ति हो जाती है। इसलिए शिव की कृपा प्रसाद प्राप्त करने के लिए उन्हीं का पूजन करना चाहिए। शिव क्रिया, शिव तप, शिव मंत्र जाप, शिव ज्ञान और शिव ध्यान प्रतिदिन प्रातः से रात को सोते समय तक, जन्म से मृत्यु तक करना चाहिए एवं मंत्रों और विभिन्न पुष्पों से शिव की पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से ही आपको भगवान शिव का जो लोक है वो प्राप्त होता है। ऋषि बोले, ये सूत जी ने बताया कि अगर आप शिव की आराधना करेंगे, शिव की पूजा करेंगे, शिव की पूजा करने के लिए आप शरीर, धन, मन से जो है शिव की पूजा कर सकते हैं। शिव की नित्य प्रतिदिन पूजा करते रहे, जन्म से मरने तक आप शिव की पूजा करें तो आपको शिवलोक में जगह मिलेगी और मोक्ष की प्राप्ति होगी। ऋषि बोले, उत्तम व्रत का पालन करने वाले सुत जी, शिवलिंग की पूजा कैसी करनी चाहिए, कृपया हमें बताइए। सूत जी ने कहा, ब्राह्मणों, सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए लिंग के स्वरूप का तुमसे वर्णन कर रहा हूं। सूक्ष्म लिंग निष्कल होता है और स्थूल लिंग सकल।
पंचाक्षर मंत्र को स्थूल लिंग कहते हैं। दोनों ही लिंग साक्षात मोक्ष देने वाले हैं। प्रकृति एवं पौरुष लिंग के रूपों के बारे में एकमात्र भगवान शिव ही जानते हैं और कोई नहीं जानता। पृथ्वी पर पांच लिंग हैं जिनका विवरण मैं तुम्हें सुनाता हूँ। पहला स्वयंभू शिवलिंग, दूसरा बिंदुलिंग, तीसरा प्रतिष्ठित लिंग और चौथा चरलिंग और पांचवा है गुरुलिंग। देवर्षियों की तपस्या से संतुष्ट हो उनके समीप प्रकट होने के लिए पृथ्वी के अंतर्गत बीज रूप में व्याप्त हुए भगवान शिव वृक्षों के अंकुर की भांति भूमि को भेद कर नाद लिंग के रूप में व्यक्त हो जाते हैं। स्वतः प्रकट होने के कारण ही इसका नाम स्वयंभूलिंग है। इसकी आराधना करने से ज्ञान की वृद्धि होती है। सोने चांदी भूमि वेदी पर हाथ से प्रणव मंत्र लिखकर भगवान शिव की प्रतिष्ठा और आह्वान करें तथा सोलह उपचारों से उनकी पूजा करें। ऐसे करने से साथ साधक को ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। देवताओं और ऋषियों ने आत्म सिद्धि के लिए पौरुष लिंग की स्थापना मंत्रों के उच्चारण द्वारा की है। यही प्रतिष्ठित लिंग कहलाता है। जिसकी प्रतिष्ठा की गई हो वो प्रतिष्ठित लिंग है। किसी ब्राह्मण द्वारा, राजा द्वारा मंत्र पूर्वक स्थापित किया गया लिंग भी प्रतिष्ठित लिंग कहलाता है, किंतु वह प्राकृत लिंग है। शक्तिशाली और नित्य होने वाला पौरुष लिंग तथा दुर्बल एवं अनित्य होने वाला प्राकृत लिंग कहलाता है। लिंग नाभि, जीभ, हृदय और मस्तक में विराजमान आध्यात्मिक लिंग को चरलिंग कहते हैं। पर्वत को पौरुष लिंग और भूतल को विद्वान प्राकृत लिंग मानते हैं। पौरुष लिंग समस्त ऐश्वर्य को आपको प्रदान करने वाला है। प्राकृत लिंग धन प्रदान करने वाला है। चरलिंग में प्रथम सभी रसलिंग ब्राह्मणों को अभिष्ट वस्तु प्रदान करने वाला है। सुवर्ण लिंग वैश्यों को धन, बान लिंग क्षत्रियों को राज्य, सुंदर लिंग शूद्रों को महाशुद्धि प्रदान करने वाला है। बचपन, जवानी और बुढ़ापे में स्फटिकमय शिवलिंग का पूजन स्त्रियों को समस्त भोग प्रदान करने वाला है। समस्त पूजा कर्म गुरु के सहयोग से करें। समस्त पूजा आपको जो है गुरु के सहयोग से करना चाहिए। इष्ट देव का अभिषेक करने के पश्चात अगहनी के चावल की बनी खीर और नैवेद्य अर्पण करें। निर्वत मनुष्य को सूक्ष्म लिंग का पूजन विभूति के द्वारा करना चाहिए। विभूति लोकाग्निजनित, वेदाग्निजनित और शिवाग्निजनित तीन प्रकार की होती है। जो विभूति होती है वो लोक अग्निजनित, वेदा अग्निजनित और शिव अग्निजनित तीन प्रकार की होती है। लोक अग्निजनित अर्थात लौकिक भस्म की शुद्धि के लिए रखे, मिट्टी, लकड़ी और लोहे के पात्रों की धान्य, तिल, वस्त्र आदि की भस्म से शुद्धि होती है। वेदों से जनित भस्म को वैदिक क्रमों के अंत में धारण करना चाहिए। मूर्तिधारी शिव का मंत्र पढ़कर बेल की लकड़ी जलाएं। कपिला गाय के गोबर तथा समी, पीपल, पलास, वड़, अम, अमलतास और बेर की लकड़ियों से अग्नि जलाएं। इसे शुद्ध भस्म माना जाता है। इसे ही शुद्ध भस्म माना गया है। भगवान शिव ने अपने गले में विराजमान प्रपंच को जलाकर भस्म रूप से सार तत्व को ग्रहण किया है। उनके सारे अंग विभिन्न वस्तुओं के सार रूप है। भगवान शिव ने अपने माथे के तिलक में ब्रह्मा, विष्णु और रुद्र के सार तत्व को धारण किया है। सजल भस्म को धारण करके शिव जी की पूजा करने से सारा फल मिलता है। शिव मंत्र से भस्म धारण कर श्रेष्ठ आश्रमी होता है। शिव की पूजा अर्चना करने वाले को अपवित्रता और सुतक नहीं लगता। गुरु शिष्य के राजस, तामस और तमोगुण का नाश कर शिव का बोध कराता है। ऐसे गुरु हाथ में भस्म धारण करना चाहिए। जन्म और मरण सब भगवान शिव ने ही बनाए हैं। भगवान शिव ही काल है। जो इन्हीं, जो इन्हें उनकी सेवा में अर्पित कर देता है वो बंधनों से मुक्त हो जाता है। स्थूल, सूक्ष्म और कारण को वश में कर लेने से मोक्ष प्राप्त होता है। जो शिव की पूजा में तत्पर हो, मौन रहे, सत्य और गुणों से युक्त हो, क्रिया, जाप, तप करते रहे, उसे दिव्य ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है तथा ज्ञान का उदय होता है। जन्म मरण सब भगवान शिव ने ही बनाए हैं, सब उनके हाथों में है। उन्हीं को अपना पूरा जीवन आप समर्पित कर दें, तभी आपको मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है। शिव भक्त यथा योग्य क्रिया एवं अनुष्ठान करें तथा धन का उपयोग कर शिव स्थान में निवास करें। भगवान शिव के महात्म्य का सभी के सामने प्रचार करें। शिव मंत्र के रहस्य को उनके अलावा कोई नहीं जानता, इसलिए शिवलिंग का नित्य पूजन करें। अब हम 19वां अध्याय पूजा का भेद पढ़ेंगे। ऋषि बोले, हे सुत जी, आप हम पर कृपा करके पार्थिव महेश्वर की महिमा का वर्णन जो आपने वेद व्यास जी से सुना है वो सुनाइए। पूजा का भेद। तो अब ब्रह्म जो ऋषि है, ब्राह्मण है, वो क्या कह रहे हैं कि पार्थिव महेश्वर की जो महेश्वर की महिमा है जो आपने वेद व्यास जी से सुनी है, कृपया सुत जी अब आप हमें सुनाइए। सुत जी बोले, हे ऋषियों, मैं भोग और मोक्ष देने वाली पार्थिव पूजा पद्धति का वर्णन कर रहा हूं। पार्थिव लिंग सभी लिंगों में श्रेष्ठ है। इसके पूजन से मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। अनेक देवता, दैत्य, मनुष्य, गंधर्व, सर्प एवं राक्षस शिवलिंग की उपासना से अनेक सिद्धियां प्राप्त कर चुके हैं। इस प्रकार सतयुग में रतन का, त्रेता में स्वर्ण का और द्वापर में पारे का महत्व है। उसी प्रकार कलयुग में पार्थिव लिंग अति महत्वपूर्ण है। शिवमूर्ति का पूजन तप से भी अधिक फल प्रदान करता है। यानी कि जो शिव मूर्ति के अगर आप पूजन करते हैं, पूजा करते हैं, तो आपको तप करने से अधिक फल प्राप्त होगा। जिस प्रकार गंगा नदी सभी नदियों में श्रेष्ठ एवं पवित्र मानी गई है, उसी प्रकार पार्थिव लिंग को सभी लिंगों में सर्वश्रेष्ठ माना गया है। जैसे सब व्रतों में शिवरात्रि का व्रत श्रेष्ठ है। मैंने आपको पहले अध्याय में ये बात बताई है कि भगवान शिव ने स्वयं यह बात कही है कि शिवरात्रि का व्रत सर्वश्रेष्ठ व्रत है। शिवरात्रि के दिन अगर कोई निराहार उनकी पूजा करता है तो पूरे साल में पूजा करने से भी कई गुना फल आपको शिवरात्रि के व्रत करने से प्राप्त होता है।
सब देव्य शक्तियों में देवी शक्ति श्रेष्ठ है, वैसे ही सब लिंगों में पार्थिव लिंग श्रेष्ठ है। पार्थिव लिंग का पूजन धन, वैभव, आयु एवं लक्ष्मी देने वाला तथा संपूर्ण कार्य को पूर्ण करने वाला है। जो मनुष्य भगवान शिव का पार्थिव लिंग बनाकर प्रतिदिन पूजा करता है, वह शिव पद एवं शिवलोक को प्राप्त करता है। निष्काम भाव से पूजन करने वालों को मुक्ति मिल जाती है। जो ब्राह्मण कुल में जन्म लेकर भी पूजन नहीं करता, वह घोर नरक को प्राप्त करता है। यानी कि अगर आपको पूजा करनी है तो आप निष्काम भाव से पूजा करें। निष्काम भाव से पूजा करने पर आपको मुक्ति जरूर मिलेगी। बीसवां अध्याय पार्थिव लिंग पूजन की विधि यहाँ पर पूरी बताई जाएगी सूत जी के द्वारा। पार्थिव लिंग की जो पूजन है वो किस तरह से करनी है आपको और उससे आपको किस तरीके से फल की प्राप्ति होगी। पार्थिव लिंग की श्रेष्ठता तथा महिमा का वर्णन करते हुए सूत जी ने कहा, हे श्रेष्ठ महर्षियों, वैदिक क्रमों में प्रति श्रद्धा भक्ति रखने वाले मनुष्य के लिए पार्थिव लिंग पूजा पद्धति ही परम उपयोगी एवं श्रेष्ठ है तथा भोग एवं मोक्ष प्रदान करने वाली है। सर्वप्रथम सूत्रों की विधि से स्नान करें, संध्या उपासना के उपरांत ब्रह्म यज्ञ करें, तत्पश्चात देवताओं, ऋषियों, मनुष्य एवं पितरों का तर्पण करें। सब नित्य क्रमों को करके भगवान शिव का स्मरण करते हुए भस्म तथा रुद्राक्ष का धारण करें। फिर पूर्ण भक्ति भावना से पार्थिव लिंग की पूजा अर्चना करें। ऐसा करने से संपूर्ण मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। किसी नदी या तालाब के किनारे, पर्वत पर या जंगल में या शिवालय में अथवा किसी अन्य पवित्र स्थान पर पार्थिव पूजा आपको करनी चाहिए। पवित्र स्थान की मिट्टी से शिवलिंग का निर्माण करना चाहिए। ब्राह्मण श्वेत मिट्टी से, क्षत्रिय लाल मिट्टी से, वैश्य पीली मिट्टी से एवं शूद्र काली मिट्टी से शिवलिंग का निर्माण करें। तो पवित्र स्थान में आपको शिवलिंग का निर्माण करना है और पवित्र स्थान की मिट्टी से शिवलिंग का निर्माण करना है। अलग-अलग यहाँ पे आपको कलर बताए गए हैं। ब्राह्मण है तो श्वेत मिट्टी से, क्षत्रिय है तो लाल मिट्टी से, वैश्य है तो पीली मिट्टी से और शूद्र है तो काली मिट्टी से शिवलिंग का निर्माण करें। शिवलिंग हेतु मिट्टी को एकत्रित कर उसे गंगा जल से शुद्ध करें। धीरे धीरे उसमें लिंग का निर्माण करें तथा इस संसार के सभी भोगों को तथा संसार से मोक्ष प्राप्त करने हेतु पार्थिव लिंग का पूजन भक्ति भावन से करें। सर्वप्रथम ओम नमः शिवाय मंत्र का उच्चारण करते हुए समस्त पूजन सामग्री को एकत्र कर उसे जल से शुद्ध करें। तो सबसे पहले आपको कौन सा मंत्र बोलना है? ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय एक ऐसा मंत्र है जो आपको मोक्ष दिला सकता है। पूरे दिन आपको यही मंत्र अपने मन में रटना है, ओम नमः शिवाय। भूरसी मंत्र द्वारा क्षेत्र की सिद्धि करें, फिर जल का संस्कार करें, स्फटिक शिला का घेरा बनाएं तथा क्षेत्र को शुद्धि करें। तत्पश्चात शिवलिंग की प्रतिष्ठा करें और वैदिक रीति से पूजा उपासना करें, भगवान शिव का आह्वान करें तथा आसन पर स्थापित करके उनके समक्ष आसन पर स्वयं बैठ जाएं। शिवलिंग को दूध, दही और घी से स्नान कराएं, रचाओं से मधु और शक्कर से स्नान कराएं। ये पांच वस्तुएं दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, ये पंचामृत कहलाती है। ये पहले भी मैंने आपको बताया था। दूध, दही, घी, शहद और शक्कर से पंचामृत का तैयार करें। इन्हीं वस्तुओं से लिंग को स्नान कराएं। तदोपरांत उत्तरीय धारण कराएं। चारों रचाओं को पढ़कर भगवान शिव को वस्त्र और यज्ञोपवीत समर्पित करें तथा सुगंधित चंदन एवं रोली चढ़ाएं तथा अक्षत फूल और बेलपत्र अर्पित करें, नैवेद्य और फल अर्पित करें। ग्यारह रुद्रों का पूजन करें तथा पूजन क्रम करने वाले पुरोहित को दक्षिणा भी दे। हर, महेश्वर, शंभु, शूलपाणी, पिनाकधारी, पशु, शिव, पशुपति, महादेव, गिरिजापति आदि नामों से पार्थिव लिंग का पूजन करें तथा आरती करें। शिवलिंग की परिक्रमा करें तथा भगवान शिव को साष्टांग प्रणाम करें। पंचाक्षर मंत्र तथा सोलह उपचारों से विधिवत पूजन करें। इस प्रकार पूजन करते हुए भगवान शिव से इस प्रकार प्रार्थना करें, सबको सुख समृद्धि प्रदान करने वाले हे कृपा निधान भूतनाथ शिव, आप मेरे प्राणों में बसते हैं।
आपके गुण ही मेरे प्राण हैं, आप मेरे सब कुछ हैं। मेरा मन सदैव आपका ही चिंतन करता है। हे प्रभु, यदि मैंने कभी भूलवश अथवा जानबूझकर भक्तिपूर्वक आपका पूजन किया हो तो वह सफल हो जाए। मैं महापापी हूँ, पतित हूँ, जबकि आप पतित पावन हैं। हे महादेव, आप वेदों, पुराणों और शास्त्रों के सिद्धांतों के परम ज्ञाता हैं। अब तक कोई भी आपको पूर्ण रूप से नहीं जानता और भला मुझ जैसा पापी मनुष्य आपको कैसे जान सकता है। हे महेश्वर, मैं पूर्ण रूप से आपके अधीन हूँ। हे प्रभु, कृपा कर मुझ पर प्रसन्न होइए और मेरी रक्षा कीजिए। इस प्रकार प्रार्थना करने के बाद भगवान शिव को फूल एवं अक्षत चढ़ाकर प्रणाम कर आदर पूर्वक विसर्जन करें। हे मुनियों, इस प्रकार की गई भगवान शिव की पूजा भोग और मोक्ष प्रदान करने वाली तथा भक्ति भाव बढ़ाने वाली है। तो इस प्रकार से आपको भगवान के सामने विनती करनी है, पूजा करनी है। इस तरीके से अगर आप पूजा करेंगे तो आपको मोक्ष प्रदान जरूर होगा, आपको मोक्ष जो है जरूर प्राप्त होगा। इक्कीसवां अध्याय शिवलिंग की संख्या। सुत जी बोले, महर्षियों, पार्थिव लिंगों की पूजा करोड़ों यज्ञों का फल देने वाली है। कलयुग में शिवलिंग पूजन मनुष्य के लिए सर्वश्रेष्ठ है। यह भोग और मोक्ष देने वाला एवं शास्त्रों का निश्चित सिद्धांत है। शिवलिंग तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम, मध्यम और अधम। चार अंगुल ऊंचे वेदी से युक्त सुंदर शिवलिंग को उत्तम शिवलिंग कहा जाता है। उससे आधा मध्यम तथा मध्यम से आधा अधम कहलाता है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्रों को वैदिक उपचारों से आदर पूर्वक शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए। ऋषि बोले, हे सुत जी, शिवजी के पार्थिव लिंग की कुल कितनी संख्या है? सुत जी बोले, हे ऋषियों, पार्थिव लिंग की संख्या मनोकामना पर निर्भर करती है। बुद्धि की प्राप्ति के लिए सद्भावना पूर्वक एक हजार पार्थिव लिंग का पूजन करें। धन की प्राप्ति के इच्छुक डेढ़ हजार शिवलिंगों का तथा वस्त्र प्राप्ति हेतु पांच सौ शिवलिंगों का पूजन करें। भूमि का इच्छुक एक हजार दया भाव चाहने वाले तीन हज़ार, तीर्थ यात्रा करने की चाह रखने वाले को दो हज़ार तथा मोक्ष प्राप्ति की इच्छा मनुष्य को एक करोड़ पार्थिव लिंगों की वेदोक्त विधि से, वेदों के अनुसार जो विधि है उस विधि से पूजा आराधना करें। अपनी कामनाओं के अनुसार शिवलिंगों की पूजा करें। पार्थिव लिंगों की पूजा करोड़ों यज्ञों का फल देने वाली है तथा उपासक को भोग और मोक्ष प्रदान करती है। इसके समान कोई और श्रेष्ठ नहीं है, अर्थात यह सर्वश्रेष्ठ है। शिवलिंग की नियमित पूजा अर्चना से मनुष्य सभी विपत्तियों से मुक्त हो जाता है। शिवलिंग का नियमित पूजन भव सागर से तैरने का सबसे सरल एवं उत्तम उपाय है। हर रोज लिंग का पूजन वेदोक्त विधि से करना चाहिए। भगवान शंकर को नैवोदांत पूजन करना चाहिए। भगवान शंकर की आठ मूर्तियां पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, सूर्य, चंद्रमा तथा यजमान है। इसके अतिरिक्त शिव, भव, रुद्र, उग्र, भीम, ईश्वर, महादेव तथा पशुपति नामों का पूजन करें। अक्षत, चंदन और बेलपत्र लेकर भक्ति पूर्वक शिव जी का जो है पूजन करें तथा उनके परिवार जिसमें ईशान, नंदी, चंड, महाकाल, भृंगी, वृष, स्कंद, कपिदेश्वर, शुक्र तथा सोम है का दसों दिशाओं में पूजन करें। शिवजी के वीरभद्र और कीर्ति मुख के पूजन के पश्चात ग्यारह रुद्रों की पूजा करें। पंचाक्षर मंत्र का जाप करें तथा सप्तरुद्रीय और शिव पंचांग का पाठ करें। इसके उपरांत शिवलिंग की परिक्रमा कर शिवलिंग का विसर्जन करें। रात्रि के समय समस्त देव कार्यों को उत्तर दिशा की ओर मुंह करके ही करना चाहिए। पूजन करते समय मन में भगवान शिव का स्मरण करना चाहिए। जिस स्थान पर भगवान शिवलिंग स्थापित हो वहां पर पूर्व, पश्चिम, उत्तर दिशा में ना बैठें, क्योंकि पूर्व दिशा भगवान शिव के सामने पड़ती है और इष्ट देव का सामना नहीं रोकना चाहिए। उत्तर दिशा में शक्ति स्वरूप देवी उमा विराजमान रहती है। पश्चिम दिशा में शिव जी का पीछे का भाग और पू, पूजा पीछे से नहीं की जा सकती, इसलिए दक्षिण दिशा में उत्तराभिमुख होकर बैठना चाहिए। शिव के उपासकों को भस्म से त्रिपुंड लगाकर रुद्राक्ष की माला, बेलपत्र आदि लेकर भगवान की पूजा करनी चाहिए। यदि भस्म न मिले तो मिट्टी से त्रिपुंड का निर्माण करके भी आप पूजा कर सकते हैं। अब हम बाईसवां अध्याय जो है उसका अध्ययन यहाँ पर करेंगे। शिव नैवेद्य और बिल्व महात्म्य। ऋषि बोले सूत जी से, हे सूत जी, हमने पूर्व में सुना है कि शिव का नैवेद्य ग्रहण नहीं करना चाहिए। इस संबंध में शास्त्र क्या कहते हैं, इसके बारे में बताइए तथा बिल्व के महात्म्य को भी स्पष्ट कीजिए। तो सूत जी ने कहा, हे मुनियों, हे ऋषियों, आप सभी शिव व्रत का पालन करने वाले हैं, इसलिए मैं आपको प्रसन्नतापूर्वक सारी बातें बता रहा हूँ। आप ध्यानपूर्वक सुने। भगवान शिव के भक्त जो उत्तम व्रत का पालन करता है तथा बाहर भीतर से पवित्र एवं शुद्ध है, अर्थात निष्काम भावना से भगवान शंकर की पूजा अर्चना करता है, शिव नैवेद्य का अवश्य भजन भक्षण करना चाहिए, क्योंकि नैवेद्य को देख लेने से ही सारे पाप आपके दूर हो जाते हैं। उसको ग्रहण करने से बहुत से पुण्यों का फल मिलता है। नैवेद्य को खाने से हजारों और अरबों यज्ञों का पुण्य अंदर आ जाता है। जिसके घर में शिव जी के नैवेद्य का प्रचार होता है उसके घर तो पवित्र है ही, बल्कि वह साथ में अन्य घरों को भी पवित्र कर देता है। इसलिए सिर झुकाकर प्रसन्नतापूर्वक एवं भक्ति भावना से इसे ग्रहण करें और इसे खा ले। जो मनुष्य इसे ग्रहण करने या लेने से विलंब करता है वह पाप का भोगी होता है। शिव की दीक्षा से युक्त शिव भक्त के लिए नैवेद्य महाप्रसाद है। जो मनुष्य भगवान शिव के अलावा अन्य देवताओं की दीक्षा भी धारण किए हैं, उनके संबंध में ध्यान पूर्वक सुनिए ब्राह्मणों। जहां से सालग्राम शिला की उत्पत्ति होती है, वहां उत्पन्न लिंग में, रसलिंग में, पाषाण, रजत और सुवर्ण से निर्मित लिंग में, देवताओं तथा सिद्धों द्वारा प्रतिष्ठित लिंग में, केसर लिंग, स्फट स्फटिक लिंग, रतन निर्मित लिंग तथा समस्त ज्योतिर्लिंगों में विराजमान भगवान शिव के नैवेद्य का ग्रहण करना चंद्रा, चंद्रयन व्रत के समान पुण्यदायक है। शिव नैवेद्य भक्षण करने एवं उसे सिर पर धारण करने से ब्रह्म हत्या के पाप से भी छुटकारा मिल जाता है और जो मनुष्य पवित्र हो जाता है। परंतु जहाँ चांडालों का अधिकार हो वहां से महाप्रसाद भक्ति पूर्वक भक्षण नहीं करना चाहिए। बाण लिंग, लोह निर्मित लिंग, सिद्धि लिंग उपासना से प्राप्त अर्थात सिद्धों द्वारा स्थापित लिंग, सवय भूलिंग एवं मूर्तियों का जहां पर चंड का अधिकार नहीं है, जो मनुष्य भक्ति पूर्वक स्नान कराकर उस जल का तीन बार आम आचमन करता है, उसके सभी कायिक, वाचिक और मानसिक पाप नष्ट हो जाते हैं। जो वस्तु भगवान शिव को अर्पित की जाती है वह अत्यंत पवित्र हो जाती है। हे ऋषियों, बिल्व अर्थात बेल का जो वृक्ष है वह महादेव का रूप है। देवताओं द्वारा इसकी स्तुति की गई है। तीनों लोकों में स्थित सभी तीर्थ बेल में ही निवास करते हैं, क्योंकि इसकी जड़ में लिंग रूपी महादेव जी का वास होता है। जो इसकी पूजा करता है वह निश्चय ही शिव पद को प्राप्त करता है। जो मनुष्य बिल्व को की जड़ के पास अपने मस्तक को जल से सींचता है, उसे संपूर्ण तीर्थ स्थलों पर स्नान का फल प्राप्त होता है। बिल्व के जड़ों को पूर्ण पूरा पानी से भरा देखकर भगवान शिव संतुष्ट एवं प्रसन्न होते हैं। जो मनुष्य बैल पत्र की जड़ों अर्थात मूल भाग का गंध, पुष्प इत्यादि से पूजन करता है वह सीधा शिवलोक जाता है। उसे संतान एवं सुख की प्राप्ति होती है। भक्ति पूर्वक पवित्र मन से बिल्व की जड़ में दीपक जलाने वाला मनुष्य सभी पापों से छूट जाता है। इस वृक्ष के नीचे जो मनुष्य एक शिव भक्त ब्राह्मण को भोजन कराता है उसे एक करोड़ ब्राह्मणों को भोजन कराने का फल मिलता है। यानी कि जो बेल पत्र बिल्व पेड़ है उसके नीचे अगर आपने एक ब्राह्मण को जो है भोजन करा दिया तो आपने करोड़ों ब्राह्मणों की भोजन का फल आपको मिलेगा। इस वृक्ष के नीचे दूध घी के पके अन्न का दान होने देने से दरिद्रता दूर होती है, गरीबी दूर होती है। हे ऋषियों, प्रवृत्ति और निर्वृत्ति के दो मार्ग हैं। प्रवृत्ति के मार्ग में पूजा पाठ करने से मनोरथ पूर्ण हो जाते हैं। यह संपूर्ण अभिष्ट फल प्रदान करता है। किसी सुपात्र गुरु द्वारा विधि विधान से पूजा कराएं। अभिषेक के बाद अगहनी चावल से बना नैवेद्य आपको जरूर अर्पण करने करें। पूजा के अंत में शिवलिंग को इस संपुट में विराजमान कर घर के किसी शुद्ध स्थान पर रख दें। निर्वृत्ति मार्गी उपासकों को हाथ से ही पूजन करना चाहिए। भिक्षा में प्राप्त भोजन को ही नैवेद्य के रूप में अर्पित करें। निर्वती पुरुषों के लिए सूक्ष्म लिंग ही श्रेष्ठ है। विभूति से पूजन करें तथा विभूति को ही निवी निवेदित करें। पूजा करने के उपरांत लिंग से मस्तक पर धारण करें। तो यहाँ पे हमने जो बाईसवां अध्याय है उसका अध्ययन कर लिया है। कल हम तेईसवां अध्याय शिव नाम की महिमा क्या है उसके ऊपर अध्ययन करेंगे। हम यहाँ पर इस चैनल में शिव पुराण पूरा पढ़ रहे हैं। दोस्तों, आपको कैसा लग रहा है, आप हमें सपोर्ट करें, तभी हम आपको पूरा का पूरा शिव पुराण यहाँ पर सुनाएंगे। ओम नमः शिवाय, हर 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 महादेव।